हेलो माय डियर स्टूडेंट, मैं रीता मैम आज आपके लिए फिर से नई एक स्टोरी लेकर के आई हूँ, जिसका नाम है काकी की रोटी। बच्चों, यह कहानी एक बूढ़ी काकी की होती है। वह अपनी झोपड़ी में अकेले रहती है। एक दिन की बात है। हे भगवान, काम करते करते मेरी कमर टूट गई। मुझे बहुत तेज भूख लगी है। देखती हूँ कि कुछ खाने को मिल जाए। इतना कहते ही वह अपनी झोपड़ी के अंदर रोटी लेने जाती है। तभी उसे एक रोटी मिल जाती है। आह, चलो मैं इसे बैठकर खा लेती हूँ। उसके पास ही एक पेड़ होता है घर के पास। बस के ऊपर एक कौवा होता है। उस रोटी को देखकर कौवा उसके पास आकर के वह रोटी उससे छीन के ऊपर ले जाता है। अरे कौवे कौवे, तू मेरी रोटी जल्दी दे दे। मेरे पास एक ही रोटी है और मुझे बहुत तेज भूख लगी है, जल्दी दे दे मेरी रोटी। नहीं काकी, काव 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 काव, मैं भी भूखा हूँ, मैं ये रोटी नहीं दूँगा। ओहो, अब मैं भूखी नहीं रह जाऊँगी। इतना कहते ही वह पेड़ से कहती है, अरे पेड़ भाई पेड़ भाई सुनो, ये जो तुम्हारे पेड़ के ऊपर जो वो है ना कौवा, इसके पास में ही मेरी रोटी है। अपना पेड़ ज़ोर ज़ोर से हिलाओ जिससे कि इसका घोंसला नीचे गिर जाए और मैं, मुझे मेरी रोटी वापस मिल जाए। नहीं काकी, मैं उससे ये नहीं कर सकता हूँ। हाँ, मेरा उसने कुछ भी नहीं बिगाड़ा है, मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं करूँगा। इतना सुनते ही काकी कुछ दूर चली जाती है। वह बूढ़ी काकी लकड़हारे के पास जाती है। सुनो लकड़हारे भाई, देखो मेरी जो रोटी है ना उस कौवे के पास है। वह कौवा उस पेड़ के ऊपर रहता है, मगर पेड़ को तुम्हें काटना पड़ेगा क्योंकि तभी तो मेरी रोटी मिल पाएगी ना। नहीं काकी, मैं उस पेड़ को नहीं काटूँगा, उसने मेरा कुछ नहीं बिगाड़ा है। इतना सुनते ही काकी थोड़ा आगे बढ़ती है। तभी उस काकी को एक चूहा मिलता है। काकी चूहे से कहती है, देखो देखो, उस बढ़ई की तुम जो हो वो काट दो कुल्हाड़ी। वह कहता है, चू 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 चू। नहीं काकी नहीं, मैं उसके कुल्हाड़ी नहीं काटूँगा। उस बढ़ई ने मेरा क्या बिगाड़ा है, मैं उसकी बड़ कुल्हाड़ी बिल्कुल भी नहीं काटूँगा। इतना सुनते ही काकी थोड़ा आगे बढ़ती है। फिर उस काकी को एक बिल्ली मिलती है। म्याऊं म्याऊं म्याऊं। काकी उससे कहती है, सुनो सुनो, तुम उस चूहे को खा जाओ, उसने मेरा काम पूरा नहीं करा है।
म्याऊं, मेरा उसने कुछ भी नहीं बिगाड़ा है, मैं उसको नहीं खाऊँगी। म्याऊं म्याऊं। फिर वह काकी उदास हो जाती है और वह अपने घर वापस आ जाती है। लगता है कि आज मुझे भूखा ही सोना पड़ेगा। हाँ, मुझे बहुत तेज भूख लगी है और मैं बहुत थक गई हूँ, अब सोने चली जाती हूँ। कि तभी अचानक दूर से आता हुआ एक कुत्ता मिलता है। काकी काकी, क्या हुआ? तुम ऐसे उदास क्यों लग रही हो? हाँ देखो, मुझे बहुत तेज भूख लगी है। देखो, तुम उस बिल्ली को डरा के आ जाओ। इतना सुनते ही वह कुत्ता उस बिल्ली के पास में जाता है। अब बिल्ली उस कुत्ते को पास में आता हुआ देख घबरा जाती है। म्याऊं म्याऊं। और वह उस चूहे को खाने चली जाती है। वह सोचती है हम्म उस बूढ़ी काकी ने ही यही सब किया है। हाँ मैंने अगर उस चूहे को नहीं खाया तो ये कुत्ता मेरे पीछे पड़ जाएगा। इतना सुनते ही वह चूहे के पास जाती है। अब उस बिल्ली को आता हुआ देख वह चूहा भी उस कुल्हा, लकड़हारे की कुल्हाड़ी काटने चला जाता है। अब वह लकड़हारा जब चूहे को देखता है, तब वह अपनी कुल्हाड़ी उठाकर उस पेड़ को काटने चला जाता है, जिसके ऊपर वह कौवा बैठा हुआ होता है। अब जैसे ही लकड़हारा उसे काटता है तो पेड़ कहता है, रुको भाई रुको भाई, अब मैं इस, जो कौवा जो है इसके घोंसले को गिराता हूँ, तभी काकी को अपनी रोटी मिल पाएगी। अब जैसे ही वह हिलाना, हिलना शुरू होता है, तब कौवा कहता है, काऊ काऊ, देखो मेरा घोंसला मत तोड़ो। हाँ काऊ काऊ, मैं इस रोटी को काकी को वापस दे देता हूँ। इतना सुनते ही वह कौवा वह कौवा उड़कर काकी के पास आकर उसकी रोटी वापस कर देता है और काकी बहुत खुश हो जाती। अब वह काकी बहुत खुश हो जाती है और वह खुश होकर आराम से सोती है। तो बताओ बच्चों, यह story आपको कैसी लगी? बताइएगा ज़रूर। Thank you.